सो हेलो फ्रेंज तो आज के इस वीडियो में बताने वालो Realme C21 के बारे में अगर उसका पेटर्ण एंड लॉक यान पास्वर्ड भूल जाते हो तो उसे कैसे तोड़ते हैं बेगर मोबाइल सॉप जाए तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहे हैं क्योंकि पूरा इंफ्रोमेशन आपको बताने वालो आप गार बैठे इसका लॉक तोड़ पाएंगे तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को सुरू करते हैं शुरू करने इस पहले आप से क्रिक की वेश्ट है गैस हमारे पास यह है Realme C21 का तो सबसे पहले इस फोन को स्वीच आप कर लिना अगर इसका लॉक तोड़ना है तो तो हम सबसे पहले अपना फोन जो है स्वीच आप कर लेते हैं गैस यहाप यह हम अपना फोन जो है स्वीच आप कर लिए हैं उसके बाद पूरे तरीके स्वीच आप होने बाद आपको सिम्पल इस पावर बटन एंड वल्लूम डाउन को दोनों को साथ में प्रेज करना है कुछ इस तरह से उसके बाद कुछ इस तरह से इंटरफरस आने बाद आपको पावर बटन छोड़ देना है गैस यहाँ पे रिकावरी मोड आ चुगा है हाँ पे देख सकते हों गैस उसके बाद आपको किया करने थोड़ा सा वेट करना है वेट करने बाद गाईज कुछ ए तरह इंटरफेस आनेक बाद आपको सिम्पल पाउर बटन पर क्लिक करना है इंगलीज पर सिलेक्टेड है पाउर बटन क्लिक करनेक बाद दोस्तों इस तरह से ओप्षन आपको मिल जाएंगे जो कि पाउर बटन क्लिक करके वाइब डाटा लिखा हुआ है यहाँ पर चले आने है आपको सिम्पल डाउन बटन क्लिक करना है यहाँ पे आनेक बाद आपको power button क्लिक करना है जैसे power button क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह से इंटरफेस आजेंगे उसके बाद volume down पे क्लिक करके format पे आजना है जो format data जी क्या है यहाँ पर आने बाद सिंपल यह पावर बटन डाबने बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आते हैं बट कई लोग बोलते कि इसमें तो पासपोड मंग रहा है यह उपर वाला जो वेरिफिकेशन कोड है उसको नहीं डालते हैं यहाँ पर जो भी लिखा रहेगा उसको यहाँ पर डालने बाद दोस्तो कुछ 이 तरह से इंटरफेस आ जाएगा उसके बाद जैसे हम फार्मेटपर क्लिक करेंगा हमारा जो फोन है फायरमेट हो जाएगा तो गाइस कुछ इसी तरह से अपना phone जो है फार्मेट कर सकते हो यानि उसको lock जो है तोड़ सकते हो जैसी फार्मेट बटन पर किलिक करेंगे फार्मेट हो जाएगा तो कुछ इसी तरह से lock तोड़ते हैं अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो को like and subscribe